Good morning everyone, welcome to All Time Study channel. Now today we are going to complete our set number 4 of one word substitutions. So let's start. 76 excessive preoccupation with one's health. Hypochondria. Hypochondria का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जिसे अपनी हेल्थ के बारे में बहुत ज़्यादा टेंशन होती है, hypochondria. Next one is without risk of punishment. एक ऐसा पर्सन जिसे पनिशमेंट का डर ही नहीं हो, बेशक से वो कोई भी गलत काम क्यों ना कर ले, ऐसे पर्सन को हम इम्प्यूनिटी बोलते हैं, ऐसी चीज़ों को। Next one is deep in thoughts, जो थॉट्स में बहुत ज़्यादा डीप होता है उसे पेंसिव बोलते हैं। A jocular person who is full of amusing anecdotes, एक ऐसा पर्सन जो बहुत ज़्यादा खुशमिजाज हो, ऐसे पर्सन को वैग बोलते हैं। A sly look that is lustful, एक बहुत भद्दा सा लुक, ऐसे पर्सन्स को लीर बोलते हैं। Next one is irresistible craving for alcoholic drinks, ये हमने पहले भी कवर किया हुआ है। अल्कोहलिक ड्रिंक के लिए बहुत ज़्यादा एक तरीके से मैड होना, ऐसे पर्सन को डिप्सोमैनिया बोलते हैं। यहाँ पे दो रूट वर्ड है, डिप्सो, डिप्सो का मतलब होता है ड्रिंक या अल्कोहलिक ड्रिंक, और जो मैनिया वर्ड है पीछे इसका मतलब होता है मैडनेस। तो मैडनेस फॉर अल्कोहलिक ड्रिंक, ऐसे ऐसे पर्सन्स को हम डिप्सोमैनिया बोलते हैं। Next one is a hater of mankind, ये हमने पहले ही कवर कर लिया है। मिसेंथ्रोप, मिसेन का मतलब होता है हेट, और जो पीछे एंथ्रोप है, एंथ्रोप का मतलब होता है मैनकाइंड, तो हेटर ऑफ मैनकाइंड ऐसे पर्सन को मिसेंथ्रोप बोलते हैं। Next one is a remedy for all diseases, सभी तरीके के जो बीमारियां होती हैं उनके लिए एक रेमेडी, एक पर्टिकुलर रेमेडी होना, उसे पेनेशिया बोलते हैं। समथिंग दैट इज़ पॉइजनस और अनहेल्दी, कोई ऐसी चीज़ जो हमारी बॉडी के लिए जहरीली और अस्वस्थ हो सकती है, ऐसी चीज़ों को टॉक्सिक बोलते हैं। Next one the worship of idols और इमेजेस, जो अब यहाँ पे आइडल्स और इमेजेस से सिर्फ भगवान की मूर्तियों का नहीं है, इंसान कभी-कभी किसी को अपना आइडल मान लेते हैं तो वे उनकी भी वर्शिप करने लग जाते हैं। ऐसे, अ, जो इन आइडल्स की वर्शिप की जाती है इसे इडियोलेट्री बोलते हैं। Next one a place where nuns live and work, यहाँ पे नन्स क्या होती है, जो चर्चेज वगैरह में औरतें, अ, ब्लैक ड्रेसेस में दिखती हैं उन्हें हम नन्स बोलते हैं। तो एक ऐसी जगह जहाँ पे वो, वो नन्स जो है काम करती है और रहती है, ऐसी जगह को कॉन्वेंट बोलते हैं। Next one violation, violation of something holy और सेक्रेड, ये जो ये भी, भी हमने जो है पहले कवर कर लिया है, जो पवित्र चीज़ें होती हैं उनका वायोलेशन करना, इसे हम सैक्रिलेज बोलते हैं। Next one is one who destroy images और अटैक पॉपुलर बिलीफ्स, जो जैसे कई बार जो व्यक्ति धर्म के खिलाफ होता है वो धर्म से रिलेटेड चीज़ों को और उनकी इमेजेस को नष्ट करने की कोशिश करता है। तो ऐसा पर्सन जो इन सभी इमेजेस को नष्ट करता है, पॉपुलर बिलीफ्स है जो हमारे, वो ऐसे पर्सन को आइकोनोक्लास्ट बोलते हैं। Next one is feeding on food made of both plant and flesh. जो प्लांट और फ्लैश दोनों को अपना भोजन मानता हो, ऐसे जो एनिमल्स होते हैं उन्हें हम ओमनीवोरस बोलते हैं। A woman having more than one husband at the same time, एक ऐसी वुमेन जिसके एक से ज़्यादा हस्बैंड हो उसे हम पोलीएंड्री बोलते हैं। यहाँ पे दो रूट वर्ड है, एक है पोली, पोली का मतलब होता है मैनी या मोर देन वन, और जो एंड्रो, एंड्री वर्ड है ये बना हुआ है एंड्रोज से, जिसका मतलब होता है मैन। तो दोनों रूट वर्ड से अपने आप क्लियर हो जाएँगे। Next one a den for small animals, एक स्मॉल एनिमल्स के रहने की जो डेन होते हैं उसे हम हच बोलते हैं। टू टेक बैक, विदड्रॉ और रिनाउंस, कोई हमने बात बोली उसको हमने वापस ले लिया, या हमने किसी चीज़ को काम को करने का प्रॉमिस किया था बट हमने वो नहीं किया, इसे रिकेंट बोलते हैं। Next one the habit of always admiring oneself, कई कई ऐसे पर्सन होते हैं अपनी ही, अपने आप की खुद ही जो है तारीफ़ करने लग जाते हैं, और ये जब पर्टिकुलर हैबिट बन जाए तो इसे हम नर्सिसिज्म बोलते हैं। One who intervenes between two or more parties to settle difference, कई जब जैसे किसी भी दो पार्टीज में विवाद हो जाता है तो उसके बीच में जो उनकी सेटलमेंट करवाता है ऐसे पर्सन को हम इंटरमीडियरी बोलते हैं। इसको हम इस तरीके से भी याद कर सकते हैं, इंटरमीडिएट एक वर्ड होता है जिसका मतलब होता है मिड, मतलब बीच में। तो इंटरमीडियरी ऐसा पर्सन जो बीच में किसी दो पार्टीज के बीच में किसी डिस्प्यूट को ख़त्म करवाए। Next one is one who desert his principle और बिलीव्स, एक ऐसा पर्सन जो अपने बिलीफ्स पर पूरा भरोसा करता हो उसे रेनिगेट बोलते हैं। Property handed down after the death of a person, कोई पर्सन मर गया तो उसकी प्रॉपर्टी को जब उसके चिल्ड्रन होते हैं उन्हें जब हैंड ओवर किया जाता है तो इसे हम इनहेरिटेंस बोलते हैं। One who break the establishment tradition and images, ये सेम वही वर्ड रिपीट हो गया, जो होली चीज़ें हैं और जो इमेजेस हैं उन सभी को कोई जो है नष्ट करना चाहता हो ऐसे पर्सन को आइकोनोक्लास्ट बोलते हैं। Next one is one who believe in that gaining pleasure is the most important things in life, कोई ऐसा पर्सन जो ये मानता है कि खुशी को प्राप्त करना ही ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट होता है मनी के कंपैरिजन में, ऐसे पर्सन को हेडोनिस्ट बोलते हैं। Building in which dead body is kept for a time, ऐसी बिल्डिंग्स जहाँ पे डेड बॉडी को रखा जाता है उसे हम मोर्ट्यूरी बोलते हैं, मुर्दा घर। Next one is Expert in the scientific study of bird, जो बर्ड्स की स्टडी करता है। तो पीछे लॉजी आ गया मतलब किसी चीज़ की स्टडी करना, और ओरिंथो ये बर्ड से रिलेटेड है, तो ओरिंथोलॉजी हो जाएगा जो बर्ड्स और जो इंसेक्ट वगैरह होते हैं इनकी साइंटिफिक स्टडी करना। सो, आज की वीडियो में इतना ही। हम आगे इस सीरीज़ को ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे। अगर आपको और सब्जेक्ट्स के बारे में भी कुछ जो नोट्स वगैरह चाहिए या क्लासेस चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, और आपको ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइएगा। So till then keep watching our videos and keep working for a happy life. Thank you.